पता कर लिजे, पता चल जाएगा आप लोग को, पूरा का पूरा प्लिक भीतर से मन बना चुकी थी, और यह मैं सुरू से कह रहाता हूँ, यह अंडर करेंट है, खुद ही पता चल जाएगा, एक एक चीजों की खबर रहती है, लोग के गाली गलोज, यह सिर्फ पुरानी परंपड़ा, पुरानी चीजे हैं, लोग नई बात और नई तरीके से समझना चाहते हैं, लोग एक उमीद दिखता है, एक ट्रस्ट करना चाहते हैं, और आप पहली वाली बात ही जातपात की राजनिति करेंगे, लेक वार्ट फॉरवर्ट करेंगे, एक दूस्रे को गाली को नोज करेंगे, मुद्दों से भटकाएंगे, तो जब आप मुद्दों से भटकाईएगा हर आदमी को दिखभर्मित करिएगा और फिर उन्हें से लेकर दूआ ब्यार की राजनीती आज तक होती रही है कोई टार्जेट करना तो यह कहां थे यह लोग जब इतने बड़े बड़े तुफान कुराना भारस यह तो तब कोई मंत्री संत्री घर से नहीं निकल रहा था सब को कुराना धर रहा था आज सब का कुराना ठीक हो गया भी तो भारत से कुराना गया नहीं है तो आज जो जिस तरीके से गिरिराज सिंग जी या अनलोग जो जिस तरीके से बोल रहे हैं बात करते तो बहुत गलत हैं बहु क्षेजी का चेहरा दोगाव है लो सब जगा मोधी जी को मुक्मंत्री अब प्राइम निस्टर से अठके मोधी मुक्मंत्री हो रहे हैं क्या है हमको लग रहा है हमको लग रहा है कि मोदी जी यहां आप सीम बनें तो हम वो तैय करने दीजिए कौन सीम बनें जालिया बला भाग से नित्रीष बाबु का जो सासन प्रसासन का नंगा नाच है जो हिटलर के तरह हुआ लिपी सिंग को सस्पेंट करके बठानी चाहिए और पुरी जांच होनी चाहिए मैं चुना आएक उसे रात भी मांग के आहूं और यही चेहरा सुशासन का पंद्रह साल रहा है पुरीसिया जुलम मैं तो कई बार कहा कि पांच बदाधिकारी अब पांच से चैनल वाले अब पांच नेता यह 15 आद्मी नित्रीष बाबु को चलाएं पांस्टो पत्रकार पांस्टो नेता पांस पदादिकारी पंदरा आदमी 15 साल चला है और जो भूंगेर की घटना है यही 15 साल का सच है चुकि चुनो था तो यह दिग गया जो जो लोग इन्वाल्व है उसमें पर खास्त करना चाहिए और लिपिस इंको कम्प्रिट टूप से सस्पेंट करके उस पर इंक्वारी बठाना चाहिए ताकि जो जालिया वाला भाग से भी विभश घटना घटी है वह आगे लोग काप जाए और मैं आपको बता दूँ एदि हमारी सरकार या भागिदारी की सरकार हुई तो इंस्पेक्टर राज को 72 घंटे में मिटा दे करेंड़ पिंसे में, टुले तो और मैं आपको है विभशर झाला मैं आपको जाएवे द कि रविभश एफिधर में मिटारी सरकाबाऑला याला चाह प्स बारी तो प्स जांते हैं किंसा जार्स करता दे में में आग्दि rond boat.